दोस्तों फिलहाल बीएसएनएल की बहुत अच्छी अच्छी न्यूज़ आ रही है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बीएसएनएल के हर एक पॉइंट को। दोस्तों बीएसएनएल बहुत अच्छे अच्छे रिचार्ज प्लान भी बहुत ही सस्ते सस्ते रिचार्ज प्लान लॉन्च करते जा रहा है लगातार, क्योंकि जो इसके कस्टमर्स हैं इससे इंगेज रह सकें और बीएसएनएल की अभी जो खस्ता हालत चल रही है इसको देखते हुए भी बीएसएनएल को ना छोड़ सके, इसलिए बीएसएनएल बहुत सस्ते सस्ते प्लान निकाल रहा है। हालांकि दोस्तों बीएसएनएल जब अच्छा खासा चल रहा होता है तब भी बीएसएनएल बहुत अच्छे अच्छे प्लान निकालता है, बहुत सस्ते सस्ते रिचार्ज प्लान निकालता है, लेकिन फ़िलहाल जो है कुछ ज़्यादा ही ऐसा चल रहा है। दोस्तों दस जी बी डेटा दे रहा है एक सौ सैंतालीस रुपये में और ये तीस दिनों के लिए ये रिचार्ज प्लान की वैधता है। तो काफ़ी अच्छी ये दो एक बीएसएनएल के कस्टमर को बनाए रखने की पहल है, बहुत अच्छी पहल अपना रहा है। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम हर एक टॉपिक के बारे में बीएसएनएल के, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं कॉन्ट्रैक्ट वर्कर की सैलरी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कॉन्ट्रैक्ट वर्कर की सैलरी, कॉन्ट्रैक्ट वर्कर की जो टावर ऑपरेटर हैं, जो जनरेटर ऑपरेटर हैं, जनरेटर चलाते हैं, उनकी सैलरी दो महीने की दे दी गई है। दोस्तों यूपी बेस्ट सर्कल की बात कर रहा हूँ मैं, you UP best circle में जो है ये सैलरी दे दी गई है। अगर आपकी सैलरी नहीं दी गई है तो जल्दी ही सैलरी दे दी जाएगी, या आप अपने जो एसडीओ टेक्नीशियन वगैरह हैं उनसे जाके आप कांटेक्ट कर सकते हैं कि हमारी सैलरी दे दीजिए। दोस्तों सैलरी का जो टेंडर है, जो ठेकेदार चुने जाते हैं, वो हो चुका है। पिछले दो महीने पहले जो है टेंडर हुआ है और वो टेंडर जो है कुछ सस्ता टेंडर हुआ है। अगर आपके लिए पैंतीस सौ रुपये मिलते थे टावर ऑपरेट करने के या दो हज़ार रुपये मिलते थे तो उससे पाँच सौ रुपये लेस करके दिए जा रहे हैं, क्योंकि जो टेंडर लिया है वो ठेकेदार कह रहे हैं कि हम जो है अभी पाँच सौ रुपये कम देंगे, क्योंकि अभी ना तो टावर चलाना पड़ रहा है उनके लिए, ना जनरेटर चलाना पड़ रहा है, क्योंकि बिजली आ जाती है तो चल जाता है और बिजली चली जाती है तो बंद हो जाता है अपने आप ही, इसलिए उन्होंने ये पाँच सौ रुपये कम करके दिया है। क्या ये पाँच सौ रुपये हमेशा तक कम रहेंगे? तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। पाँच सौ रुपये जो है आपके लिए बढ़ा दिए जाएंगे। जो टावर पे जो गार्ड रहते हैं, जो टावर ऑपरेटर हैं, उनके पैसे जो है बढ़ाए जाएंगे सैलरी के, जब जबकि टावर चलने लगेगा। तो दोस्तों टावर कब अच्छे से चलने लगेगा <clears throat> यानी कब डीजल मिलने लगेगा, कहने का सीधा सीधा मतलब ये है। तो दोस्तों ये फोर जी के बाद ही टावर चालू होंगे और फोर जी कब तक आ जाएगा? तो दोस्तों मैं आपके लिए बताऊं कि मैंने एक बीएसएनएल के वरिष्ठ अधिकारी से बात की थी, मैंने खुद उनसे बात की थी और मैंने उनसे पूछा था कि सर क्या अभी ये बीएसएनएल ऐसा चल रहा है, ऐसा ही चलता रहेगा और कब तक ऐसा चलेगा? तो उन्होंने कहा था कि अब ऐसा ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, नवंबर महीने में जो टावर ऑपरेटर हैं उनके लिए तेल मिलने लगेगा, यानी जो डीजल है वो मिलने लगेगा और डीजल मिलते ही बीएसएनएल अच्छे से चलने लगेगा, क्योंकि ये जो बीएसएनएल के जो जनरेटर हैं वो चलने लगेंगे तो टावर अच्छे चलने लगेगा, यानी चौबीसों घंटे कनेक्टिविटी मिलने लगेगी। दोस्तों और ये बात मैंने उनसे ये भी कहा था, मैंने फोर जी कब तक आएगा, तो उन्होंने कहा था कि फोर जी नवंबर से पहले ही आ जाएगा, तभी टावर टावर जो है इसके चलाए जाएंगे। तो क्या अभी जो है टेंडर नहीं हुआ है और टेंडर हो जाएगा आठ दस दिन के अंदर ही टेंडर भी हो जाएगा। और दोस्तों जब टेंडर हो जाएगा तब बीएसएनएल पर जो फोर जी इक्विपमेंट लगाने चालू कर दिए जाएंगे। दोस्तों ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा फोर जी लगाने में, क्योंकि एक लिंक खींचना है, ये जो लिंक है एक लिंक लगाना है टावर पर, और एक डिवाइस लगानी होती है जो बीटीएस होता है उसमें, और थ्री जी फोर जी जो भी अपग्रेडेशन करना है उसके लिए। तो दोस्तों आज ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, इसीलिए जो है नवंबर तक टावर चालू हो जाएंगे, बीएसएनएल अच्छे से चलने लगेगा, सैलरी भी मिलने लगेगी। दोस्तों जुलाई की सैलरी अभी नहीं दी गई है रेगुलर एम्प्लॉय की, तो वो भी जल्दी से ही मिल जाएगी। देखते हैं कि कब जुलाई की सैलरी मिल जाएगी। और दोस्तों आपके लिए बताएं कि अभी जुलाई की सैलरी के रिगार्डिंग कोई न्यूज़ नहीं आई है, ऐसी ऑफिशियल न्यूज़ कुछ नहीं आई है। और जैसे ही न्यूज़ मिलती है मैं तुरंत वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, ताकि आप तक हर एक यूज़फुल नोटिफिकेशन पहुंच सके मेरी हर एक वीडियो का। दोस्तों अब बात कर लेते हैं बीआरएस सेकंड इंस्टॉलमेंट के बारे में। तो बीआरएस की जो सेकंड इंस्टॉलमेंट है उसमें दोस्तों अभी काफ़ी ज़्यादा डिले होने वाला है, क्योंकि दोस्तों जो एक्सग्रेटिया का पैसा है वो रिलीज़ कर दिया गया है। जो एक्सग्रेटिया का पैसा है बावन सौ छिहत्तर करोड़ रुपए दे दिया गया है बीएसएनएल को। गवर्नमेंट ने बीएसएनएल के लिए इतना पैसा दे दिया है और वो पैसा जो है डिस्ट्रीब्यूट किया जाना चालू हो गया है। अगर आपका पैसा नहीं आया तो आ जाएगा एक्सग्रेटिया का। दोस्तों इसी प्रकार ग्रेचुइटी का पैसा बारह सौ करोड़ रुपए दे दिया गया है, वो भी दे दिया जाएगा आप लोगों के लिए जल्द ही। अगर नहीं दिया गया तो मिल गया है तो बहुत अच्छी बात है। दोस्तों ग्रेचुइटी उन लोगों के लिए दिया जाता है जो पाँच साल से ज़्यादा काम करते हैं, चाहे वो कोई गवर्नमेंट कंपनी हो चाहे कोई प्राइवेट कंपनी हो, तभी जो है पैसा दिया जाता है। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि जो बीआरएस का पैसा है, जो आधा पैसा उसका बचा है, आधे से कुछ ऊपर ही पैसा बचा है, वो पैसा कब दिया जाएगा। तो दोस्तों ये पैसा जुलाई यानी <clears throat> जुलाई बीत चुका है और अब जो है वो पैसा देने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, क्योंकि जो एसेट मोनेटाइजेशन का फर्स्ट चरण था यानी जो प्रथम स्टेप था वो कंप्लीट हो चुका है। यानी जो ज़मीन थी उसको मार्केट में रख दिया गया है कि इतना पैसा हम लोग चाहिए और ये मार्केट में जो ज़मीन है वो आप ख़रीद लीजिए। तो दोस्तों बहुत सारी कंपनियां आगे बढ़कर आई हैं जो उसको ख़रीदना चाहती हैं, लेकिन अभी जो है ख़रीदा किसी ने नहीं है और जल्दी से ही वो कंपनियां भी जो है ख़रीद लेंगी। यानी बीएसएनएल की जो एसेट मोनेटाइजेशन की प्रक्रिया है वो भी कंप्लीट हो जाएगी। सैंतीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का काफ़ी अच्छी रकम है, वो वहाँ से जनरेट होने वाली है और वो रकम जो है बीआरएस ऑप्टी एम्प्लॉय के लिए दी जाएगी, उससे ही फोर जी भी लिया जाएगा और जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर है उनकी सैलरी भी दी जाएगी। यहाँ तक कि रेगुलर एम्प्लॉय की सैलरी की भी व्यवस्था उसी में से की जानी है। दोस्तों बहुत जो है काम रुका हुआ है जो एसेट मोनेटाइजेशन है उसके ऊपर, क्योंकि सैंतीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए काफ़ी अच्छी रकम है, उससे बीएसएनएल अच्छे से रिवाइव भी हो पाएगा। हाँ दोस्तों, एक बहुत खुशखबरी निकल के आ रही है कि अगर हम जो है फोर जी लगाते हैं तो फोर जी जहाँ टावर इंस्टॉल नहीं है वहाँ टावर भी इंस्टॉल करने पड़ेंगे और वहाँ फाइबर की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों फाइबर बनाने वाली कंपनियाँ हैं, तो जो कंपनियाँ हैं स्टरलाइट फाइबर बनाती है और उन कंपनियों ने दोस्तों जो 230 करोड़ रुपए बकाया था फाइबर बनाने वाली कंपनी का बीएसएनएल के ऊपर, दोस्तों वो भी पैसा जो है निपटा दिया बीएसएनएल, यानी वो भी कर्ज अदा कर दिया। तो वहाँ से फाइबर मिलने में कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत जल्दी वहाँ से जो है फाइबर मिल जाएगा। तो बहुत अच्छी ये एक खुशखबरी होने वाली है बीएसएनएल के लिए, क्योंकि दोस्तों अब जो है काम इसका नहीं रुकेगा। अगर टेंडर कैंसिल नहीं होता चाइना के साथ, तो जो चाइनीज़ कंपनी है जेड टी और वाई दोनों कंपनियों के साथ अगर टेंडर कैंसिल नहीं होता तो बीएसएनएल का फोर जी अब तक लग गया होता और दोस्तों बीएसएनएल बहुत अच्छे से चलने लगा होता। लेकिन होम ग्राउंड कंपनियां जो इक्विपमेंट बनाने में लगी हुई हैं और दोस्तों गवर्नमेंट ने और BSNL department of telecommunication ने भी ये कह दिया है कि जो होम ग्राउंड कंपनियां हैं टेक महिंद्रा, आईटीआई और भी कंपनियां हैं, ये जो टेक महिंद्रा और आईटीआई ये दोनों कंपनियां, ये दोस्तों ये टेक महिंद्रा और आईटीआई दोनों कंपनियां हैं, इंडिया में बात की जाए तो फिफ्थ नंबर की टेलीकॉम इक्विपमेंट बनाने वाली कंपनियां हैं दोस्तों। इसीलिए जो है इन कंपनियों के लिए निर्देश दे दिए कि आप जो इक्विपमेंट बनाना चालू कीजिए, क्योंकि जैसे ही टेंडर होता है उसके बाद डिले नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी दो ढाई साल डिले हो चुका है बीएसएनएल का जो बंद हुए यानी कंपनी घाटे में जाए दो ढाई साल हो चुका है, तो इसलिए अब ज़्यादा डिले नहीं हो, इसलिए आप इक्विपमेंट बनाना चालू कीजिए। आपके लिए पार्टिसिपेट करने की अनुमति दी जाएगी जो बीएसएनएल का फोर जी का टेंडर होगा, चाहे एमटीएनएल का फोर जी का टेंडर होगा। दोस्तों दोनों का टेंडर एक ही साथ होने वाला है, तो इसलिए दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि दोनों ही कंपनियों का टेंडर एक साथ हो जाएगा और एक साथ ही काम चालू हो जाएगा। इसलिए तो दोस्तों जो कंपनियां हैं होम ग्राउंड कंपनियां हैं, उनके लिए जो इक्विपमेंट हैं वो बनाने के निर्देश दे दिए हैं, उन्होंने इक्विपमेंट बनाना चालू भी कर दिया है। तो दोस्तों सत्तर परसेंट जो है टेक महिंद्रा से ख़रीदे जाएंगे इक्विपमेंट और आईटीआई से थर्टी परसेंट ख़रीदे जाएंगे। तो ये जो कंपनियां हैं दोनों ही बनाने इक्विपमेंट चालू कर दिए हैं और जल्दी से इक्विपमेंट बनाएंगे और जो टेंडर होते ही काम चालू हो जाएगा और बहुत ही जल्दी बीएसएनएल जो है फोर जी ले आएगा अपना। हाँ दोस्तों, एक थोड़ी सी शौक करने वाली न्यूज़ है, क्योंकि जो जियो है और एयरटेल है, मेनली प्राइवेट टेलीकॉम सेक्टर की दो ही कंपनियां मार्केट में बची हैं, बाकी तो कंपनियां बंद होने वाली हैं, वोडाफोन, आइडिया, यूनिनॉर, टेलीनॉर वगैरह तो सब बंद हो गई हैं। और दोस्तों बताएं कि ये कंपनियां फाइव जी लॉन्च करने की बात कह रही हैं। हाँ दोस्तों, जो जियो है और उसने कहा है कि हम जो हाईटेक सिटी हैं, जो मेट्रो सिटी हैं, वहाँ मेट्रो में हम सबसे पहले अपना फाइव जी इंस्टॉल करेंगे। और यही बात सैम एयरटेल ने भी की है। तो दोस्तों ये अगर B S N L four G नहीं ला पाता है जल्दी से तो फाइव जी की तरफ ऑडियंस भाग जाएगी और वहाँ से ऑडियंस को छुटाना काफ़ी दिक्कत वाली बात होगी। तो दोस्तों जो है बी एस एन एल जल्दी से ही लॉन्च करेगा। अगर इससे पहले कर देता है तो फोर जी लॉन्च कर देता है जियो से, जियो के फाइव जी से पहले, तो बहुत अच्छे से बी एस एन एल चलेगा। क्योंकि दोस्तों बी एस एन एल बहुत सस्ते प्लान देता है और फाइव जी की सर्विस और क्योंकि दोस्तों फाइव जी की सर्विस और बी एस एन एल की फोर जी की सर्विस लगभग बराबर होने वाली है। बी एस एन एल बहुत अच्छी सर्विस देता है, फाइव जी और इसका फोर जी जो है फाइव जी की होल्ड बिल्कुल कर पाएगा। इसलिए बी एस एन एल जल्दी से फोर जी लॉन्च करे और मार्केट में अपनी जगह बनाने के लिए जो है अब तैयार रहे, क्योंकि अब काफ़ी समय हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा उन अपने साथी एम्प्लॉय के साथ जिनके लिए इस वीडियो की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय दोस्तों।